Students, we will discuss about the important news. Students, आज के इस न्यूज़पेपर डिस्कशन में कुछ news कल का भी इंक्लूड किया गया है जो हमारी U P S C के एग्जाम के पर्पज़ से इम्पोर्टेंट हैं। स्टूडेंट्स, फर्स्ट news की रिगार्डिंग में अगर हम डिस्कस करें तो श्रीलंका के पर्सपेक्टिव से है। श्रीलंका के वहाँ पे प्रेसिडेंट के इलेक्शन है उनको कंडक्ट किया गया। स्टूडेंट्स, प्रेसिडेंट इलेक्शन के अंदर अनुरा कुमारा दिसानायका हैं, उनके द्वारा विक्ट्री को अचीव किया गया है और उनको श्रीलंका का न्यू प्रेसिडेंट है वो यहाँ पे अपॉइंट किया जाएगा। स्टूडेंट, जब भी हम श्रीलंका के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करते हैं तो कुछ रिसेंट जो डेवलपमेंट है उनके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। स्टूडेंट, दो हज़ार उन्नीस के समय ईस्टर का जो फेस्टिवल है क्रिश्चियनिटी के रिगार्डिंग में एक इम्पोर्टेंट फेस्टिवल है। तो आप देखिए कुछ दिन श्रीलंका के वहाँ पे जो बॉम्बिंग है, बॉम्ब ब्लास्ट का जो news है वो देखने के लिए मिला था। श्रीलंका बेसिकली स्टूडेंट्स एक आइलैंड कंट्री है, तो उसका जो इकोनॉमी है कम्प्लीटली टूरिज्म के ऊपर डिपेंड आपको देखने के लिए मिलता है। टूरिज्म एक one of the important pillar है श्रीलंका के इकोनॉमी के रिगार्डिंग में। और जब भी आप देखिए कि कुछ इस तरीके का अनप्रेसिडेंट जो इवेंट्स हैं वो देखने के लिए मिलते हैं सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से, तो टूरिज्म का जो एक्टिविटी है उसके रिगार्डिंग में आपको जो डिक्लाइन है वो देखने के लिए मिलेगा। तो स्टूडेंट, टूरिज्म वहाँ पे डिक्लाइन हुए, उसके बाद में आपको कोविड नाइन्टीन का जो इम्पैक्ट है वो आपको देखने के लिए मिलता है। तो स्टूडेंट्स, इस वजह से श्रीलंका का जो इकोनॉमिक सिचुएशन है उसके अंदर डैमेजिंग डैमेजिंग जो सिचुएशन है वो यहाँ पे क्रिएट हुआ। दो हज़ार बाईस के समय पीपल्स के द्वारा एक मूवमेंट है उसको कैरी आउट किया गया। पीपल्स के उस मूवमेंट के थ्रू आप देखिए कि जो पॉलिटिकल अथॉरिटीज़ पावर के अंदर हुआ करते थे उनको ओवरथ्रोन किया गया, उनको रिमूव किया गया उनके पोस्ट से। प्रेजेंट समय में श्रीलंका के वहाँ पे जो बेसिक मैंडेट था इलेक्शन के दौरान में वो यही है कि इकोनॉमिक सिचुएशन है उसको इम्प्रूव किया जाए, श्रीलंका का जो फाइनेंशियल सिचुएशन है उसको स्ट्रेंथन किया जाए। स्टूडेंट्स, अगर हम डिस्कस करें इंडियन प्रेसिडेंट इलेक्शन के बारे में तो आप देखिए कि क्या इंडियन प्रेसिडेंट इलेक्शन के अंदर हमारे जो सभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं उनके द्वारा जो वोटिंग है वो यहाँ पे कास्ट किया जाता है। क्या जो हमारे सभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है जो नॉमिनेटेड पर्सन भी हैं, आप देखिए कि नॉमिनेटेड पर्सन पहले राज्यसभा लोकसभा के अंदर भी हुआ करते थे एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से रिलेटेड। लेटर फेज के अंदर में एक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ये जो लोकसभा के अंदर जो रिप्रेजेंटेशन है और जो हमारी लेजिस्लेटिव असेंबली है स्टेट्स का, वहाँ पे भी एक एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से रिलेटेड पर्सन को नॉमिनेशन का प्रोविज़न हुआ करता था, उसको रिमूव कर दिया गया। प्रेजेंट समय में हमारे जो नॉमिनेटेड मेंबर हैं वो आपको राज्यसभा के अंदर देखने के लिए मिलते हैं, ट्वेल्व उनका नंबर्स है और डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स हैं उनसे लोगों को यहाँ पे नॉमिनेट किया जाता है। तो स्टूडेंट्स, क्या नॉमिनेटेड पर्सन भी इलेक्शन के अंदर वोटिंग का है उसको कास्ट करते हैं हमारे प्रेसिडेंट इलेक्शन की रिगार्डिंग में? ये आप comment सेक्शन के अंदर बताना, ये आपका होमवर्क है। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट श्रीलंका के इलेक्शन के ही बारे में, तो किसी भी कैंडिडेट के द्वारा जो पचास परसेंट वोट्स हैं, पचास परसेंट प्लस वन जो वोट्स हैं उनको सिक्योर नहीं किया गया। इसी वजह से सेकंड प्रेफरेंस के बेसिस पे यहाँ पे अनुरा कुमारा दिसानायका हैं, उनको जो विक्ट्री विक्ट्री के रूप से इमर्ज हुआ है। आप देखिए स्टूडेंट जो न्यू प्रेसिडेंट है उनके नेम के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो आप देखिए उनका नेम है दिशा नायिका। तो आपको यहाँ पे नायिका जो रूलर्स हैं उनके बारे में भी पता होना चाहिए। जब भी हम हमारे कंट्री के अंदर जो टेम्पल आर्किटेक्चर के बारे में रीड करते हैं, आर्ट एंड कल्चर के बारे में, तो आप देखिए कि टेम्पल आर्किटेक्चर के अंदर जो नायिका रूलर्स हैं उनका भी जो आर्किटेक्चर है वो one of the important architecture है। तो टेम्पल के अंदर जो गोपुराम हुआ करता है वो अपने क्लाइमैक्स को अचीव किया था नायिका रूलर्स के ही समय में टेम्पल आर्किटेक्चर के दौरान में। आप देखिए कि Madurai school of temple architecture के रूप से भी जाना करते हैं नायिका रूलर्स का जो आर्किटेक्चर है। मदुरई का जो मीनाक्षी टेम्पल है वो इनका one of the best example है, वो आपको देखने के लिए मिलेगा। जो कॉरिडोर हुआ करता है टेम्पल के सराउंडिंग एरियाज के अंदर में, जिसको कि पराक्रम्स के नाम से भी जाना करते हैं, तो उसका भी आप देखिए कि मोर वाइड है, मोर ब्रॉड वे के अंदर में आपको देखने के लिए मिलेगा। और ये हमारा जो Dravidian style style of temple architecture है उसी का सिमिलरिटी है, बट लिटिल बिट जो इस्लामिक इन्फ्लुएंस है वो भी आपको Nayaka school of temple architecture के अंदर हुआ करता है। तो ये Nayaka school of temple architecture के बारे में था। प्रेसिडेंट के इलेक्शन के बारे में आपको बताना है क्या नॉमिनेटेड मेंबर भी यहाँ पे नॉमिनेटेड जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनके द्वारा भी इलेक्शन को कास्ट किया जाता है। और नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जी एस टी काउंसिल के बारे में है। आप देखिए स्टूडेंट जी एस टी काउंसिल के बारे में डिस्कस यही किया गया। अभी हमारे कुछ सदर्न इंडिया के जो स्टेट्स हैं जिनका अपोजिशन का जो पॉलिटिकल पार्टी से जो स्टेट बिलोंग किया करते हैं उनके द्वारा एक मीटिंग को कंडक्ट किया गया था। मीटिंग के अंदर यही कहा गया था कि जो सेस एंड सरचार्ज हैं, जो सेस एंड सरचार्ज का जो पावर है सेंटर के पास में, उसको एक लिमिट किया जाए। बट स्टूडेंट्स आपको यहाँ पे एक बेसिक इन्फॉर्मेशन ये पता होना चाहिए कि जो सेस एंड सरचार्ज जो सेंटर के द्वारा यहाँ पे कैरी किए जाते हैं उनका आप देखिए कि फाइनेंशियल डिवोल्यूशन है जो स्टेट्स के रिगार्डिंग में आपको नहीं देखने के लिए मिलता है। जो फाइनेंस कमीशन के द्वारा जो डिवोल्यूशन किया जाता है फाइनेंस का, उसके अंदर आपको सेस एंड सरचार्ज के थ्रू जो मनी यहाँ पे लिया गया है उसका डिवोल्यूशन नहीं देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट आप देखिए कि यहाँ पे जी एस टी काउंसिल के बारे में है कि जी एस टी काउंसिल के द्वारा सभी जो टैक्स रेट्स हैं उनको रेशनलाइज किया जाएगा, ये हमारे फाइनेंस मिनिस्टर मैम के द्वारा स्टेटमेंट दिया गया। जी एस टी काउंसिल के बारे में जब भी हम रीड करते हैं तो आर्टिकल दो सौ उन्यासी ए के बारे में आपको पता होना चाहिए। एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जिसको सेटअप किया गया था, फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा इसको हेड किया जाता है जी एस टी काउंसिल को। नेक्स्ट अगर हम बात करें दिल्ली के पर्सपेक्टिव से है, कल के भी न्यूज़पेपर के अंदर मेंशन किया गया था दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर हैं अतीसी, जो थर्ड वुमेन चीफ मिनिस्टर आपको दिल्ली का देखने के लिए मिलेंगे। तो आप देखिए कि उनको एज ए चीफ मिनिस्टर का पोस्ट के लिए अपॉइंट किया गया। अपॉइंटमेंट प्रोसेस किसके थ्रू होता है? प्रेसिडेंट के थ्रू आपको अपॉइंटमेंट प्रोसेस देखने के लिए मिलेगा। और आप देखिए कि यहाँ पे जो इनका ओथ का जो प्रोसेस है उसको एडमिनिस्टर किया जाता है एल जी के द्वारा। एल जी के द्वारा ओथ का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो देखने के लिए मिलेगा। बट आप देखिए कि यहाँ पे जो कम्प्लीटली जो अपॉइंटमेंट है वो प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है।
दिल्ली के बारे में जब भी हम रीड करते हैं तो sixty nine constitution amendment act, sixty nine constitution amendment act, state list के थ्री टॉपिक्स हैं जो दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा नहीं डील किए जाते हैं। कौन कौन से? पुलिस है, पुलिस के अलावा लैंड है और पब्लिक ऑर्डर है। पुलिस है, लैंड है और पब्लिक ऑर्डर का जो इश्यू है वो यहाँ पे आप देखिए कि दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा नहीं डील किए जाएंगे। स्टेट लिस्ट के टॉपिक्स हैं, ऑल थ्री जो टॉपिक्स हैं वो स्टेट लिस्ट के हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें दिल्ली के sixty nine constitution amendment act के थ्रू एक प्रोविजन भी है, ओनली टेन परसेंट जो मेंबर्स हैं लेजिस्लेटिव असेंबली का जो स्ट्रेंथ है उसके टेन परसेंट जो मेंबर्स हैं उनको आप एज ए मिनिस्टर के रूप से अपॉइंट कर सकते हो। तो ये दिल्ली के बारे में हुआ। हमारे कंट्री के अंदर कौन कौन सा यूनियन टेरिटरी है, ऐसे कौन कौन से यूनियन टेरिटरी हैं जहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली है उसका इस्टेब्लिशमेंट है। क्या अंडमान एंड निकोबार के वहाँ पे भी लेजिस्लेटिव असेंबली है स्टूडेंट्स, लक्षद्वीप है, दादर एंड नागर हवेली, दमन एंड दीव है, चंडीगढ़ है। इसके अलावा आप देखिए कि प्रेजेंट समय में लद्दाख है, लद्दाख के अलावा जम्मू एंड कश्मीर भी है। तो क्या यहाँ पे भी हमारे जो बेसिकली लेजिस्लेटिव असेंबली कौन कौन से यूनियन टेरिटरीज के अंदर इस्टेब्लिश किया गया है, ये आपको ज़रूर से पता होना चाहिए। क्योंकि आप देखिए कि आपको पता होना चाहिए जे एंड के के वहाँ पे इलेक्शंस कंडक्ट हो रहे हैं प्रेजेंट समय के अंदर में। जे एंड के के इलेक्शन के बाद में आप देखिए कि आपको दिल्ली के भी जो चीफ मिनिस्टर का जो अपॉइंटमेंट है वो देखने के लिए मिलेगा। पुडुचेरी भी काफ़ी बार न्यूज़ के अंदर हुआ करता है। और ये जो कौन जो हमारा जो जो इनिशियल फेज के अंदर जब हमने इंडिपेंडेंस को अचीव किया था तो उस समय जो जो यूनियन टेरिटरीज को ज्वाइन किया गया था इंडिया को, तो किस कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ज्वाइन किया गया उनके द्वारा। आप देखिए कि पुडुचेरी के बारे में अगर हम जब भी रीड करते हैं तो फोर्टीन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट भी आपको पता होना चाहिए। फोर्टीन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू इनको ऐड किया गया था। टेन, ट्वेल्व एंड फोर्टीन ये थ्री कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट है जो आपको दादर एंड नागर हवेली, दमन एंड दीव, जो हमारा यहाँ पे गोवा भी उसका पार्ट हुआ करता था पहले यू टी का, जिसको नाइनटीन एटी सेवन के समय स्टेट बना दिया गया। और आप देखिए कि दादर एंड नागर हवेली, दमन एंड दीव हैं, उसके अलावा आपको जो पुडुचेरी हैं, ये आपको basically tenth, twelfth and fourteen जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट है जिसके थ्रू इनका इंडिया के अंदर में कम्प्लीटली जो ऐड है वो आपको किया गया था इनको इंडिया के कम्प्लीटली फेडरेशन के अंदर में। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेड का जो मीटिंग है उसके बारे में है। आप देखिए कि क्वेड की मीटिंग के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो यू एस ए के वहाँ पे जो मीटिंग है वो कंडक्ट हुआ है। यू एस ए की इस मीटिंग के अंदर इंडियन पी एम है उनके द्वारा भी विजिट किया गया, सभी जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनके द्वारा विजिट किया गया है। क्वेड की इस मीटिंग का क्या आउटकम रहा है, तो मेनली आउटकम है स्टूडेंट्स जो मैरीटाइम सर्विलेंस है, मैरीटाइम का जो सर्विलेंस है उसको किस तरीके से इम्प्रूव किया जाए। तो यू एन का यहाँ पे कन्वेंशन है कि जो मैरीटाइम जो आप देखिए कि जो बाउंड्री है उसको रेस्पेक्ट करना है, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को रेस्पेक्ट करना है। तो साउथ चाइना सी एंड आप देखिए कि ईस्ट चाइना सी के रिगार्डिंग में चाइना का जो एग्रेशन है उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया।
मैरीटाइम मैरीटाइम जो टेरिटोरियल जो बेसिकली एरिया है उसके रेस्पेक्ट के रिगार्डिंग में। नेक्स्ट आप देखिए कि यहाँ पे मैरीटाइम सर्विलेंस के ही रिगार्डिंग में मैरीटाइम जो initiative for the training and in the Indo Pacific region के रिगार्डिंग में एक मैत्री नाम का जो मैत्री नाम का जो इनिशिएटिव है उसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट डिजास्टर का जो सिचुएशन है उस दौरान में लॉजिस्टिक को किस तरीके से रेस्क्यू किया जाए, तो उसके रिगार्डिंग में आप देखिए कि लॉजिस्टिक के रिगार्डिंग में भी एक नेटवर्क है उसको सेटअप करने के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया। तो स्टूडेंट्स ये क्वेड की मीटिंग के बारे में था। क्वेड की मीटिंग के अंदर इन सभी एरियाज़ के बारे में डिस्कशन है। वहाँ पे हमारे जो पीएम सर हैं उनके द्वारा यूएन के वहाँ पे जो जनरल असेंबली है उसको भी एड्रेस किया जाएगा, उसके अंदर भी पार्टिसिपेट करेंगे पीएम सर। और आप देखिए कि यूएन के ही द्वारा एक फ्यूचर समिट है, एक फ्यूचर समिट है जिसके अंदर इंडिया के द्वारा सस्टेनेबल लिविंग को प्रमोट किया जाएगा। जो सस्टेनेबल लिविंग का जो कॉन्सेप्ट है वो इसको इंडिया के द्वारा प्रमोट किया जाएगा। इस सस्टेनेबल लिविंग के रिगार्डिंग में जो टॉपिक है उसको एक स्मॉल न्यूज़ के अंदर में कवर किया गया था कल के ही न्यूज़पेपर डिस्कशन के अंदर में कि यूएन का जो फ्यूचर समिट है, यूएन का जो फ्यूचर समिट, अब याद रखना ये जो फ्यूचर समिट है यूएन के द्वारा ही ऑर्गेनाइज किया गया है। फ्यूचर समिट के अंदर में कि कैसे क्लाइमेट चेंज का इश्यू है और डिफरेंट डिफरेंट जो इश्यूज हैं उनको देखते हुए कैसे हमें सस्टेनेबल जो लिविंग है, जो सस्टेनेबल लिविंग है उसको हमें प्रमोट करना है, जिससे कि नेचर के साथ में बायोडाइवर्सिटी के साथ में जो कोएग्जिस्टेंस है उसको हम यहाँ पे बूस्ट कर सकें। नेक्स्ट अगर हम बात करें चेस के रिगार्डिंग में है, चेस का जो ओलंपियाड है उसके अंदर इंडियन पर्सन्स का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिला है। आप देखिए पिछले कुछ ईयर्स से जो चेस के अंदर इंडिया का जो परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव हुआ है, उसके बारे में डिफरेंट डिफरेंट जो इनके टूर्नामेंट्स हुआ करते हैं उसके रिगार्डिंग में भी आपको देखने के लिए मिलता है। क्या स्टूडेंट्स इंडियन जो इंडियन जो हमारा सिविलाइजेशन है, इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो समय है, क्या वहाँ पे भी आप देखिए कि कोई गेम का जो प्रैक्टिस है वो हुआ करता था। तो स्टूडेंट्स इंडस वैली सिविलाइजेशन के समय आपको डाइस है वो देखने के लिए मिलेगा। तो डाइस that means कि वहाँ पे फ्री टाइम के अंदर जो लोग हैं वो डाइस को यूज़ किया करते थे एंटरटेनमेंट के पर्सपेक्टिव से, किसी गेम के रिगार्डिंग में वो यूज़ है वो किया जाता होगा उस समय में। नेक्स्ट अगर हम बात करें कुकीज़ जो मिलिटेंट हैं जिनके द्वारा जो एंट्री किया गया और आप देखिए कि इस वायलेंस के अंदर में उनका कुछ इम्पोर्टेंट रोल है, तो उसके रिगार्डिंग में यहाँ पे जो सिक्योरिटी एजेंसीज के द्वारा इंफॉर्मेशन शेयरिंग के रिगार्डिंग में कुछ मेंशन किया गया है। कुछ इन्फॉर्मेशन शेयरिंग के रिगार्डिंग में है, एग्जाम के पर्पज से ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। जब भी आप देखिए कि इस तरीके का न्यूज़ है तो मणिपुर के बारे में तो हमने काफ़ी बार डिस्कस किया है, मणिपुर के बारे में काफ़ी बार रीड किया है किस तरीके से उसका यहाँ पे जो ज्योग्राफिकल एरिया है कि आप देखिए कि वैली का जो एरिया है, फुटबॉल जो ग्राउंड हुआ करता है उस तरीके से उसका मैप आपको देखने के लिए मिलेगा। वैली के एरिया के अंदर सिक्सटी परसेंट पॉपुलेशन रहा करता है, जहाँ पे आपको मैती कम्युनिटी का डोमिनेशन देखने के लिए मिलता है। और मैती के अलावा आप देखिए कि जो हिली एरियाज हैं वहाँ पे कुकी पॉपुलेशन है, उनका कुकीज़ हैं जो हैं उनका आपको नंबर्स हैं वो देखने के लिए मिलेगा।
ड्रोनिंग के बारे में है, आप देखिए कि काफ़ी सारे जो ऐसे बच्चे हैं जो वाटर बॉडीज़ से बह जाते हैं, वाटर बॉडीज़ के अंदर उनका जो फ्लो आपको देखने के लिए मिलेगा, जिससे कैजुअलिटीज़ हैं वो भी समय समय पे सामने आती हैं। तो स्टूडेंट्स इंडिया का जो सुंदरबन का एरिया है, हमारे यहाँ पे जो सुंदरबन का एरिया है जो one of the one of the greatest delta area भी आपको देखने के लिए मिलेगा। तो आप देखिए कि वहाँ पे कुछ एन जी ओ हैं जिनके द्वारा लोगों को यहाँ पे सजेस्ट किया गया है कि किस तरीके से आपको ड्रोनिंग का जो सिचुएशन है, जो बह जाते हैं बच्चे, उनसे किस तरीके से आपको बचाना है, एक्सीडेंट से किस तरीके से प्रिवेंट करना है। एग्जाम के पर्पज़ से क्या इंपॉर्टेंट है। एक तो आप देखिए कि ड्रोनिंग का जो केसेज हैं वो क्यों यहाँ पे इंक्रीज हुए हैं। वर्ल्ड के अंदर भी एक इमरजेंसी सिचुएशन आपको देखने के लिए मिलेगा। स्पेशली स्टूडेंट जो कोस्टल एरियाज हैं, जो वाटर बॉडीज़ के जो एरियाज हैं, क्लाइमेट चेंज की वजह से उनके द्वारा मोर वाटर को रिसीव किया गया, मोर वाटर को रिसीव किया गया। अगर अगर उनके द्वारा किसी भी वो वाटर वे से कनेक्टेड हैं जहाँ से क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट की वजह से उनके द्वारा पानी को रिसीव किया जाता है, तो क्लाइमेट चेंज की वजह से मोर वाटर रिसीव होने की वजह से उनका जो एरिया है वो भी एक्सपेंड हुआ है। एरिया यहाँ पे एक्सपेंड हुआ है तो स्टूडेंट्स आप देखिए कि वहाँ पे रहने वाली जो कम्युनिटीज़ हैं प्रॉपर वे में डिमार्केशन नहीं है, प्रॉपर वे में जो प्रोटेक्शन जो गियर्स हैं वो नहीं प्रेजेंस होने की वजह से काफ़ी बार आप देखिए कि जो चिल्ड्रंस हैं उनके ऊपर ये इम्पैक्ट देखने के लिए मिलता है। काफ़ी बार अनप्रेसिडेंट यहाँ पे फ्लड का सिचुएशन भी क्रिएट होता है, तो ये भी आपको इसकी वजह से ड्रोनिंग का जो सिचुएशन है वो क्रिएट होगा। अवेयरनेस को जनरेशन के बारे में मेंशन है। अब आपको सुंदरबन के बारे में रीड करना है। सुंदरबन क्या स्टूडेंट्स रामसर साइट है, क्या स्टूडेंट्स रामसर साइट है सुंदरबन। वैसे वेस्ट बंगाल के वहाँ पे आपको एक ही रामसर साइट है वो देखने के लिए मिलती है, शायद वो ईस्ट कैलकाटा है, ईस्ट कैलकाटा उसका नेम है। तो क्या स्टूडेंट सुंदरबन रामसर साइट है। सुंदरबन बेसिकली क्या इंडिया के अंडर कंट्रोल के अंदर ही है कम्प्लीटली, क्या यहाँ पे बांग्लादेश के कंट्रोल के अंदर भी है कुछ इसका पार्ट। तो इसके बारे में आपको रीड करना है। सुंदरबन के बारे में ज़रूर से रीड करना, गूगल करना इसके बारे में अगर आपको नहीं पता है। आपका एनवायरनमेंट का बुक से भी आप रेफर कर सकते हो। रैंसमवेयर के बारे में है। रैंसमवेयर क्या है, सपोज कीजिए आपका कंप्यूटर है, उसको किसी ना किसी वायरस का एक्टिविटी या किसी भी साइबर फ्रॉड के थ्रू उसको लॉक कर दिया गया, जो यहाँ पे हैकर्स हैं उनके द्वारा, और आपसे आपको एक लिंक सेंड किया जाएगा, यहाँ पे आपसे कनेक्ट किया जाएगा हैकर्स के द्वारा कि आपका जो कंप्यूटर है उसकी सभी इन्फॉर्मेशन को हमने लॉक कर लिया है, आप इसको एक्सेस नहीं कर सकते हो, और अब आप इतना जो मनी है वो यहाँ पे रिलीज कीजिए, इतना मनी आप हम सेंड कीजिए, उसी के बाद में आपका जो कंप्यूटर है उसको यहाँ पे ओपन किया जाएगा। काफ़ी बार आपने डिजिटल अरेस्टिंग के बारे में भी रीड किया होगा। डिजिटल अरेस्टिंग का जो टॉपिक है ये साइबर फ्रॉड के ही पर्सपेक्टिव से है। तो आप देखिए कि डिजिटल अरेस्टिंग है, रैंसमवेयर है, ये बेसिकली साइबर फ्रॉड के ही कुछ एरियाज हैं। और भी आपको काफ़ी कुछ देखने के लिए मिलता है साइबर, जैसे कि फाइनेंशियल फ्रॉड के रिगार्डिंग में फिशिंग का जो एक्टिविटी है, फिशिंग का जो एक्टिविटी है वो आपको फाइनेंशियल फ्रॉड साइबर को यूज़ करते हुए फाइनेंशियल फ्रॉड को जो कैरी किया जाता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे यही बताया गया कि रैंसमवेयर के जो थ्रेट्स हैं वो डे बाय डे यहाँ पे इंक्रीज हुए हैं। डे बाय डे उनके जो नंबर्स हैं वो आपको देखने के लिए मिलेंगे। इंडिया के पर्सपेक्टिव से जब भी हम डिस्कस करें तो सर्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए। कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम जो इंडिया का है, सर्ट इनके द्वारा बेसिकली इन अटैक्स को रोकने का कोशिश किया जाता है। हमारे जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर हैं उनके रिगार्डिंग में भी कोई साइबर फ्रॉड का इम्पैक्ट है वो ना देखने के लिए मिले तो उसके रिगार्डिंग में भी आपको इनिशिएटिव है वो देखने के लिए मिलेगा कि क्रिटिकल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उनको यहाँ पे साइबर फ्रॉड की वजह से, साइबर थ्रेट की वजह से कोई भी रैंसमवेयर का जो अटैक है वो ना देखने के लिए मिले। अगर हम डिस्कस करें स्टूडेंट्स प्रीवियस कुछ ईयर्स के बारे में तो आप देखिए कि पेटिया है, पेटिया नाम है, एक वाना कराई है, वेना कराई है। तो ये कुछ ऐसे साइबर फ्रॉड हैं, रैंसमवेयर के ही टाइप्स हैं जिसके थ्रू काफ़ी कुछ जो फ्रॉड है वो देखने के लिए मिला था। स्टूडेंट फोकलैंड के बारे में अगर हम डिस्कस करें कहाँ पे ये सिचुएटेड है, बताया गया है एक रिसर्च के अंदर में कि कुछ मिलियन ईयर्स पहले वहाँ पे रेनफॉल जो हमारा इक्वेटोरियल रेनफॉल रेन फॉरेस्ट का जो पार्ट है उसी का ये हिस्सा हुआ करता था। एक रिसर्च के अंदर ये बताया गया, कल के न्यूज़पेपर डिस्कशन के अंदर इसको ऐड किया गया था, न्यूज़पेपर के अंदर इसको ऐड किया गया था। स्टूडेंट सपोज कीजिए लैटिन अमेरिका का पार्ट है, सपोज कीजिए लैटिन अमेरिका है, यहाँ पे आपको जो फोकलैंड का एरिया है, फोकलैंड जो आइलैंड्स है वो देखने के लिए मिलेंगे। और प्रेजेंट समय में आप देखिए कि ये यूनाइटेड किंगडम का ये टेरिटरी है, प्रेजेंट समय में यूनाइटेड किंगडम का ये टेरिटरी है। इसके रिगार्डिंग में काफ़ी बार अदर कंट्रीज़ के द्वारा भी अपना जो यहाँ पे जो उन्हीं का ये पार्ट है, उन्हीं का ये हिस्सा है, ऐसा क्लेम है वो किया जाता है कुछ कंट्रीज़ के द्वारा भी। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट ट्रेड के बारे में है, हमारा जो ट्रेड है पहले आप काफ़ी सही सिचुएशन के अंदर में था, बट पिछले कुछ मंथ से आप देखिए कि ट्रेड के अंदर में जो डेफिसिट है वो देखने के लिए मिला है। That means कि एक्सपोर्ट यहाँ पे डिक्लाइन हुआ है और इंडिया सॉरी एक्सपोर्ट यहाँ पे डिक्लाइन हुआ और इंडिया का जो इम्पोर्ट है वो इंक्रीज हुआ है, इम्पोर्ट यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। ट्रेड का जो डेफिसिट का जो सिचुएशन है वो क्रिएट हुआ, ट्रेड डेफिसिट का सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट हुआ है। इसके रिगार्डिंग में गोल्ड का भी एक इंपॉर्टेंस आप देखिए कि इंडिया के द्वारा गोल्ड भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्ट किया जाता है। गोल्ड के अलावा आप देखिए कि हमारे यहाँ पे क्रूड ऑयल है उसका इंपोर्ट तो आपको एक्सेसिव है वो देखने के लिए ही मिलता है। और जो हमारे यहाँ पे जो एक्सपोर्ट किया जाता था उसके अंदर मेनली डिक्लाइन हुआ है। कुछ अदर रीजन्स भी यहाँ पे बताए गए हैं हमारे एक्सपोर्ट के डिक्लाइन के रिगार्डिंग में, जिसमें आप देखिए कि कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट जो मैकेनिज्म है यूरोपियन यूनियन के द्वारा एक इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया, कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म। ये क्या है कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म? आप देखिए कि यूरोपियन यूनियन का जो एरिया है उसके अंदर कुछ भी ऐसे प्रोडक्ट्स को अलाउ नहीं किया जाएगा जो प्रोडक्ट्स बेसिकली यहाँ पे उनके द्वारा उसके प्रोडक्शन के मैन्युफैक्चरिंग के अंदर में मोर कार्बन का जनरेट हुआ हो। जैसे कि स्टील इंडस्ट्री को, इंडिया का जो स्टील इंडस्ट्री है उसके ऊपर इसका मेजर इम्पैक्ट हो सकता है, क्योंकि स्टील का मेजर एक्सपोर्ट आपको यूरोपियन यूनियन के वहाँ पे किया जाता है, उन कंट्रीज़ के वहाँ पे इंडिया के द्वारा।
तो ये यहाँ पे कुछ इन रेस्ट्रिक्शंस के बारे में भी डिस्कस किया गया है कि क्यों हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है वो देखने के लिए मिला है, क्यों हमारी जो यहाँ पे इंडस्ट्रियल जो यूनिट्स हैं उनके द्वारा इस तरीके से जो इको फ्रेंडली हो, लेस कार्बन का जनरेशन हो उसके मैन्युफैक्चरिंग के दौरान में उन प्रोडक्ट्स का भी यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग है वो स्टार्ट किया गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, हजीबुल्ला है। आप देखिए कि इजराइल का जो नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पे लेबनान सिचुएटेड है। लेबनान का जो एक इंसर्जेंट ऑर्गेनाइजेशन है हजीबुल्ला, हजीबुल्ला के जो पर्सनस हैं उनके द्वारा बेसिकली कम्युनिकेशन के रिगार्डिंग में पेजर्स हैं उनको यूज किया जाता है। अब पेजर्स क्या है, ट्वेंटी सेंचुरी के समय इनको बीपर्स के नाम से भी जाना करते थे। पेजर्स आप देखिए कि एक स्मॉल एक डिवाइस हुआ करता है जो रेडियो सिग्नल के ऊपर वर्क करता है। किसके ऊपर वर्क करता है स्टूडेंट्स? रेडियो सिग्नल के ऊपर ये वर्क इसका देखने के लिए मिलता है पेजर का। पेजर के अंदर में आप देखिए कि न्यूमेरिकल वैल्यू को सेंड किया जाता है, कुछ नंबर्स को लिखा जा सकता है, अल्फा न्यूमेरिकल जो वैल्यूज़ हैं उनको भी सेंड किया जा सकता है। और यहाँ पे कभी कभी कुछ पेजर्स हैं वो वन वे कम्युनिकेशन आपको देखने के लिए मिलेगा, कुछ पेजर्स के अंदर में टू वे कम्युनिकेशन हुआ करता है कि मैसेज सेंड भी किया जाता है, मैसेज को रिसीव भी किया जाता है। जो हमारे कोवेट ऑपरेशंस हुआ करते हैं, जो हमारे इंटेलिजेंस एजेंसी के ऑपरेशन हुआ करते हैं, उनके द्वारा पेजर्स को काफ़ी बार यूज किया जाता है। मैक्सिमम एजेंसीज के द्वारा इसको यूज किया जाता है। एक तो आप देखिए कि ये रेडियो रेडियो जो टावर्स हैं उसी के थ्रू अपनी जो सिग्नल है उसको गेन करता है। मोबाइल फ़ोन से मोर रिलायबल इसको माना जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, यहाँ पे इसका जो डिटेक्ट करना भी काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है। जहाँ पे लो फ्रिक्वेंसी का जो एरिया है उसके अंदर भी आप देखिए कि जो पेजर्स हैं उनको यूटिलाइज किया जा सकता है मैसेज को सेंड करने के रिगार्डिंग में। तो एवरी जो टोपोग्राफी है उसके अंदर इसका जो वर्किंग प्रोसेस है वो देखने के लिए मिलेगा। अभी पेजर्स के वहाँ पे ब्लास्ट हुआ था तो हजीबुल्ला के कुछ पर्सन्स का भी डेथ हुआ, कुछ सिविलियन पर्सन्स का भी डेथ हुआ। पेजर्स को आप देखिए कि pagers basically Hong Kong sorry Taiwan Taiwan के अलावा जो हंगरी नाम का जो कंट्री है उसके थ्रू इजराइल को सेंड किया जाता है। इजराइल को या आप देखिए कि लेबनान को सेंड किए जाते हैं। उसके अंदर में बेसिकली यहाँ पे इस तरीके से अज्यूम किया गया है कि इजराइल का जो सिक्योरिटी एजेंसीज है उनके द्वारा, इजराइल का जो सिक्योरिटी एजेंसीज है उनके द्वारा एक केमिकल है पी ई टी एन नाम से एक केमिकल है, उसको इंसर्ट किया गया इन पेजर्स के वहाँ पे, जो उनके ब्लास्ट के अंदर में उन एजेंसीज के द्वारा वो ब्लास्ट है वो करवाया गया है। एग्जाम के पर्पज से आपको क्या याद रखना है, रेडियो सिग्नल के ऊपर ये वर्क करता है। लो फ्रिक्वेंसी के अंदर भी इनका वर्क आपको देखने के लिए मिलेगा, लो फ्रिक्वेंसी के अंदर भी ये वर्क कर सकते हैं। कोविड ऑपरेशंस के रिगार्डिंग में इंटेलिजेंस एजेंसी के जो एजेंट्स हुआ करते हैं, फील्ड एजेंट्स, उनके रिगार्डिंग में one of the important device है कम्युनिकेशन के रिगार्डिंग में। बट आप देखिए कि टू वे कम्युनिकेशन को मेजरली यूज किया जाता है जिसके अंदर अल्फा न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल जो वैल्यूज है उनको सेंड किया जा सके।
अब आप देखिए कि पेजर्स के ही ब्लास्ट के बाद में यहाँ पे एक एडिटोरियल के अंदर प्रेडिक्ट किया गया कि जब पेजर्स का यहाँ पे ब्लास्ट हुआ है तो आप देखिए कि कोविड नाइन्टीन के समय में कोविड नाइन्टीन के समय मैक्सिमम जो हमारे प्लेन्स है वो ग्राउंडेड सिचुएशन के अंदर में थे। तो उस समय आप देखिए कि किसी अगर प्लेन के अंदर में किसी अदर कंट्री के द्वारा कुछ ऐड कर दिया गया हो और आप लेटर फॉर्म के अंदर में एक थ्रेट के रूप से या वहाँ पे एयर पैसेंजर्स का जो सेफ्टी है उसके रिगार्डिंग में ये थ्रेट है यहाँ पे प्रेजेंट समय के अंदर में। पेजर्स के अंदर ब्लास्ट हुआ तो आप देखिए कि मोबाइल फ़ोन को भी यहाँ पे सेफ है वो नहीं मान, माना जा सकता है। मोबाइल फ़ोन्स के अंदर भी जो ब्लास्ट है वो हो सकता है, किसी कंट्री से इंपोर्ट किया जाए, लेटर फॉर्म के अंदर वहाँ पे ब्लास्ट हो। तो एक थ्रेट के बारे में यहाँ पे डिस्कस ये किया गया है। और आप देखिए मोबाइल फ़ोन्स के बारे में जब भी हम डिस्कस करते हैं प्रेजेंट समय में ऑलरेडी आपको मोबाइल फ़ोन्स के रिगार्डिंग में जो पेगासस सॉफ्टवेयर है, पेगासस सॉफ्टवेयर के थ्रू उसको हैक करने का कोशिश किया गया, वो भी आपको काफ़ी बार न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलता है। एन एस ओ नाम का एक कंपनी है इजराइल के, वहाँ पे उनके द्वारा पेगासस सॉफ्टवेयर है उसको डेवलप किया गया था। काफ़ी बार गवर्नमेंट्स के द्वारा सर्विलेंस के रिगार्डिंग में उसको यूज किया जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, यहाँ पे डिस्कस ये भी किया गया कि नाइनटीन सेवेंटीज़ और एटीज़ के समय में जब भी हम प्लेन हाईजैकिंग को रीड करते हैं तो कंट्रीज़ के द्वारा उसको यूज किया जाता था। तो आप देखिए कि फिर नाइन इलेवन का इंसिडेंट होता है। नाइन इलेवन के इंसिडेंट के बाद में हाईजैकिंग को रोकने के रिगार्डिंग में जो सेफ्टी मेजर्स हैं, एक्सरे जो यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको आप देखिए कि इंस्टॉल किया गया एयरपोर्ट्स के वहाँ पे। और स्टूडेंट्स इसके थ्रू आप देखिए कि इंटरनेशनल जो सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है जो कनाडा के अंदर उसका हेडक्वार्टर है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के थ्रू, सॉरी शिकागो कन्वेंशन के थ्रू उसको सेटअप किया गया था नाइनटीन फोर्टी फाइव के समय में। मॉन्ट्रियल के वहाँ पे उसका हेडक्वार्टर है कनाडा के अंदर में। तो आप देखिए कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा सेफ्टी एंड सिक्योरिटी को यहाँ पे इंश्योर किया जा सके, सिक्योरिटी के जो क्लियरेंस का जो कॉन्सेप्ट है उसको भी यहाँ पे ऐड किया जाए। सिक्योरिटी क्लियरेंस के अंदर में आप देखिए कि इंडिया के अंदर में काफ़ी कुछ ऐसे भी पर्सनस हैं, इवन मिनिस्टर को आप देखिए कि सिक्योरिटी जो क्लियरेंस है वो नहीं दिया जाता है, बट कुछ ऐसे भी पर्सनस हैं जिनका सिक्योरिटी क्लियरेंस है वो आपको देखने के लिए मिलेगा, उनको सिक्योरिटी का जो लाइन्स है उनके अंदर ऐड है वो नहीं देखने के लिए हुआ करता है। तो यहाँ पे एक न्यू स्ट्रेटजी है उसको डेवलप किया जाए। एयर पैसेंजर जो सेफ्टी का एक थ्रेट है, यहाँ पे प्रेजेंट समय में पे जो पेजर्स के वहाँ पे ब्लास्ट हुआ तो फ़ोन्स के अंदर भी ब्लास्ट हो सकता है। आप देखिए कि हमारे यहाँ पे जब हम ट्रैवल करते हैं फ़्लाइट के थ्रू में तो आपको फ़्लाइट मोड का जो कॉन्सेप्ट है उसको ऐड किया गया मोबाइल फ़ोन्स के रिगार्डिंग में, क्योंकि जो ऑटो पायलट का जो कॉन्सेप्ट हुआ करता है फ़्लाइट के अंदर, जो ऑटो पायलट का जो कॉन्सेप्ट हुआ करता है उसको वो सिग्नल्स हैं, अगर फ़्लाइट मोड के अंदर मोबाइल फ़ोन नहीं है तो उसके सिग्नल्स को वो इम्पैक्ट करता है। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट थ्रेट्स के बारे में बताया गया है कि ये न्यू थ्रेट्स हैं जो इमर्ज हो सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें हेल्दी डाइट के बारे में है, आप देखिए आपने प्लेट के अंदर जो खाना लिया है वो हेल्दी होना चाहिए, ये भी आपका एक नेसेसरी है। यहाँ पे डिस्कस ये किया गया कि प्रेजेंट समय में आप देखिए कि हमारे यहाँ पे प्रेजेंट समय में हमारे कंट्री के अंदर आपको जो पॉवर्टी का जो रिडक्शन है वो देखने के लिए मिलेगा, पॉवर्टी का जो रिडक्शन है वो देखने के लिए मिलता है और पर्सन्स का जो इनकम है वो इंक्रीज हुआ है। पॉवर्टी या गरीबी आप देखिए कि हमारे द्वारा रिड्यूस किया गया, इनकम को इंक्रीज किया गया, बट स्टूडेंट्स जो पॉवर्टी का रिडक्शन, इनकम का जो इंक्रीज है वो भी यहाँ पे बेसिकली उनके द्वारा भी आप देखिए कि हेल्दी डाइट है उसको एक्सेस है वो नहीं किया जा सकता है। प्रेजेंट समय में हमारे कंट्री के अंदर में सेवन एटी एट मिलियन आस आसपास पर्सनस हैं जिनके द्वारा हेल्दी डाइट है उसको नहीं सिक्योर किया जाता है। State of food security and nutritional in the world का जो रिपोर्ट है जो फाउ के द्वारा निकाला जाता, जाता है, FAO food and agriculture organisation के द्वारा, तो उनके द्वारा बताया गया आप देखिए कि पचपन पॉइंट छह परसेंट जो इंडिया के लोग हैं उनके द्वारा एक जो न्यूट्रिशनल जो डिमांड है किसी भी फूड के अंदर में उसको एक्सेस नहीं किया जाता है उनके डाइट के थ्रू में। तो हेल्दी डाइट आप देखिए कि वन ऑफ the यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट थ्रेट है, थ्रेट के रूप से देखा गया या बर्डन है हमारे हेल्थ के रिगार्डिंग में। तीन इंपॉर्टेंट बर्डन बताए गए हैं। एक ओबेसिटी यहाँ पे एक मेन बर्डन देखने के लिए मिलता है। ओबेसिटी आप देखिए कि फिजिकल एक्टिविटी ना होना, हमारे जो प्लांट अर्बनाइजेशन है उसको इस तरीके से नहीं प्लांट किया गया कि लोगों के द्वारा यहाँ पे जो हेल्दी एक्टिविटीज़ हैं उनको कैरी किया जा सकते। वर्क कल्चर भी इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलता है। तो obesity one of the problem है। इसके अलावा स्टूडेंट्स ओबेसिटी के अलावा अगर हम बात करें तो आप देखिए कि यहाँ पे जो स्टंटिंग है उसको भी एक प्रॉब्लम माना गया है। स्टंटिंग भी एक प्रॉब्लम है जो चिल्ड्रंस के अंदर देखने के लिए मिलता है। और जो हमारे न्यूट्रिशनल जो डाइट है, जो मिनिमम मिनरल्स का जो रिक्वायरमेंट है, मिनिमम जो थिंग्स का रिक्वायरमेंट है बॉडी बिल्डिंग के रिगार्डिंग में, वो हम डाइट के थ्रू यहाँ पे इंश्योर करें। बट आप देखिए कि मिनिमम जो न्यूट्रिशनल डाइट है उसके रिगार्डिंग में इन्फ्लेशन को यहाँ पे ऐड किया गया। अगर नंबर ऑफ इन्फ्लेशन अधिक है तो जो जो यहाँ पे जो आप देखिए कि पुअर पर्सनस हैं, जो यहाँ पे आप देखिए कि मिडिल जो इनकम लेवल के अंदर जो पर्सनस हैं उनके द्वारा बेसिकली उसको इंश्योर है वो नहीं किया जा सकता है। तो कॉस्ट ऑफ हेल्दी डाइट है उसको कैप्चर करने का ज़रूरत है, डिफरेंट डिफरेंट सर्वेज के थ्रू इसको यहाँ पे समझाया गया। जी डी पी के बारे में आप देखिए कि जब भी हम रीड करते हैं किसी भी कंट्री का जो इकोनॉमिक प्रोग्रेस है उसको जी डी पी के थ्रू यहाँ पे मेजर किया जाता है। जी डी पी का जो इकोनॉमिक प्रोग्रेस का एक इंडिकेटर आपको देखने के लिए मिलता है। एक बेस ईयर के रिगार्डिंग में वर्क किया करता है। प्रेजेंट समय में हमारा जो बेस ईयर है उसको चेंज करने के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया। और आप देखिए कि इस प्रेजेंट समय में सभी डाटाज हैं वो हमारे एजेंसीज़ के पास में हैं, जिन भी एजेंसीज़ के द्वारा जी डी पी को यहाँ पे डिसाइड किया जाएगा। और आप देखिए कि सेंसस का जो डाटा है वो नहीं है, तो हमें यहाँ पे बेसिकली आप देखिए कि डिस्कस ये भी किया गया कि जी डी पी का जो ईयर है उसको चेंज किया जाए प्रॉपर डाटाज के थ्रू में, जिससे कि समय समय पे जो प्रेजेंट समय का जो डिमांड है, जो जी डी पी का जो डेवलपमेंट है उसको एग्जामिन किया जा सके।
नेक्स्ट अगर हम बात करें राइनोज के बारे में है, आप देखिए कि ट्वेंटी सेकेंड जो सितंबर का जो डे है राइनो डे के रूप से सेलिब्रेट किया जाता है। जब भी हम राइनोज के बारे में रीड करते हैं तो कुछ इनका जो डिफरेंट डिफरेंट जो स्पीसीज है उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। जावा जावा राइनो है, जावा का एक राइनो है। आप देखिए सुमात्रन जो राइनो है वो भी आपको देखने के लिए मिलेगा। ब्लैक है, वाइट है, वन हॉर्न राइनो है। इंडिया के अंदर जो मेजरली जो पॉपुलेशन है आपको वन हॉर्न राइनो का देखने के लिए मिलेगा। वन हॉर्न राइनो का आई you C N status क्या है स्टूडेंट्स? वन हॉर्न राइनो का आई you C N status है वल्नरेबल। और इसके अलावा अगर हम बात करें राइनोज के बारे में जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है उनके बारे में, तो आप देखिए कि राइनो का जो ग्रुप हुआ करता है, राइनो जो ग्रुप के अंदर रहा करते हैं उसको क्रैस के नाम से जाना करते हैं। क्रैस उस ग्रुप का नाम हुआ करता है। राइनोज के आप देखिए कि इनका जो हॉर्न हुआ करता है जिसका पोचिंग किया जाता है, तो वो हॉर्न के बारे में बताया गया है कि वहाँ पे केराटिन नाम का एक प्रोटीन हुआ करता है। उस हॉर्न के अंदर में केराटिन नाम का एक प्रोटीन हुआ करता है। स्टूडेंट्स हॉर्न को यूज किया जाता है सुपरस्टिशन के पर्सपेक्टिव से। चाइना के वहाँ पे ब्लैक मैजिक है, जो मेडिसिन है उसके रिगार्डिंग में भी इसका यूज है वो देखने के लिए मिलेगा, कुछ ट्रेडिशनल मेडिसिन के रिगार्डिंग में। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स इनका जो प्रेगनेंसी का जो टाइम पीरियड हुआ करता है राइनोज का, वो आपको अराउंड the sixteen month के आसपास देखने के लिए मिलता है। राइनोज आप देखिए कि एलिफेंट के जो फ्रेंड हैं वो हुआ करते हैं, एक दूसरे के एनिमी आपको नहीं देखने के लिए मिलेंगे। आई you C N status को हमने डिस्कस किया, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का जो शेड्यूल वन है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अलावा आप देखिए कि हमारा जो साइट्स का जो अपेंडिक्स वन है उसके अंदर इनको कंजर्व है वो किया गया है। इंडिया के अंदर राइनो आपको कहाँ कहाँ देखने के लिए मिलते हैं, क्या उत्तर प्रदेश के वहाँ पे भी राइनो का प्रेजेंस है? तो आप देखिए कि दुधवा नेशनल पार्क है जो कि हिमालयन फुटहिल्स के एरिया के अंदर सिचुएटेड है, वहाँ पे भी राइनोज का प्रेजेंस है। स्टूडेंट्स हमारे यहाँ पे जो शेड्यूल कास्ट हैं, शेड्यूल ट्राइब है, उनके एट्रोसिटीज़ के बारे में है, उनके अगेंस्ट में जो एट्रोसिटीज़ आपको देखने के लिए मिलती हैं, तो मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस के द्वारा इस रिपोर्ट को कैरी आउट किया गया। उसके अंदर बताया गया कुछ स्टेट्स हैं जहाँ पे काफ़ी सारे जो एट्रोसिटीज़ के जो केसेज हैं वो देखने के लिए मिले हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें इंटरनेट को बैन किया गया था झारखंड के वहाँ पे, उस सर्विस को आप देखिए कि रिस्टोर किया गया है। जब भी इंटरनेट को बैन किया जाता है, टेलीग्राफी जो टेलीग्राफ एक्ट है एटीन एटी फाइव का, उसी को अमेंड करते हुए टू थाउजेंड सेवनटीन के समय कुछ रूल्स लाए गए थे। और हमारे यहाँ पे सेक्रेटरी को पावर है, आप देखिए कि सेक्रेटरी को पावर है कि फाइव डेज के रिगार्डिंग में जो इंटरनेट है उसको बैन किया जा सकता है। मैक्सिमम आपको मोबाइल इंटरनेट का बैन आपको देखने के लिए मिलता है कि जब भी कोई वायलेंस का सिचुएशन क्रिएट होता है किसी एरिया के अंदर में। स्टूडेंट स्वच्छ भारत अभियान के थ्रू बेसिकली इसको यहाँ पे प्रमोट किया गया था कि कुछ हमारे यहाँ पे जो वेस्ट का जो डंपिंग साइट्स हैं, जो लैंड है, उनको रिक्लेम किया जाएगा स्वच्छ प्रोजेक्ट के थ्रू में। बट यहाँ पे ओनली आप देखिए कि सिक्सटीन परसेंट के आसपास जो लैंड है उसको रिक्लेम किया गया है। ये बेसिकली एक रिपोर्ट के अंदर बताया गया। कुछ स्टेट्स के द्वारा बेटर वे में परफॉर्म किया गया है। गुजरात का यहाँ पे परफॉर्मेंस है उसके बारे में भी मेंशन है। नेक्स्ट अगर हम बात करें वर्ल्ड के पर्सपेक्टिव से है, जर्मनी के वहाँ पे आप देखिए कि जो फार ईस्ट का एक पार्टी है ए एफ डी के नाम से उसको जाना करते हैं। तो स्टूडेंट्स ए एफ डी नाम का जो पॉलिटिकल सॉरी फार ईस्ट का पार्टी है ईस्टर्न रीजन के अंदर में वो डोमिनेटेड है। राइट विंग पार्टी आपको देखने के लिए मिलेगा कि जर्मन्स का जो राइट्स है उनको प्रमोट करने के रिगार्डिंग में ये पार्टी है। तो आप देखिए कि उनके द्वारा बेसिकली कुछ एरियाज के अंदर जो विक्ट्री है उसको अचीव किया गया। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें तो आप देखिए कि ये ऑल थ्री जो news है वो इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम के पर्पज़ से। यहाँ पे जो श्रीलंका के वोटिंग के बारे में डिस्कस किया गया है कि जो नॉर्दर्न पार्ट है श्रीलंका का, जिसको कि जाफना रीजन के नाम से जाना करते हैं, तमिलियन का जो वहाँ पे प्रेजेंस हुआ करता है। तो आप देखिए कि जो तमिलियन पर्सन है वहाँ पे किसी पर्सन के द्वारा हाईएस्ट वोट्स है, उनका हाईएस्ट शेयर है, उसको सिक्योर किया गया, उसके बारे में डिस्कशन है। ईरान के वहाँ पे आप देखिए कि एक फैक्ट्री के अंदर ब्लास्ट के बारे में मेंशन है। और स्टूडेंट्स ये कल का जो न्यूज़पेपर डिस्कशन है उसके अंदर बेसिकली आप देखिए कि लैटिन अमेरिका का एक रिवर है उसके बारे में डिस्कस किया गया। आप देखिए कि लैटिन अमेरिका के बारे में जब भी हम डिस्कस करते हैं एक रिवर आपको देखने के लिए मिलेगा, पराना नाम का जो रिवर है। आप देखिए कि पराना है, पैराग्वे नाम का जो रिवर है, इन रिवर्स के द्वारा जो सेलवाज का जो बेसिकली सेलवाज के अंदर भी एक इम्पोर्टेंट है, जो यहाँ पे लैटिन अमेरिका का जो हाईलैंड का एरिया है उसके अंदर भी जो कंट्रीब्यूशन है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। और आप देखिए कि वहाँ पे एक वन ऑफ the largest जो वेटलैंड हुआ करता है जिसको कि हम पेंटरनल वेटलैंड के नाम से जाना करते हैं। तो इन रिवर्स का उस उस पेंटरनल वेटलैंड के रिगार्डिंग में भी इम्पोर्टेंस है। पेंटरनल जो वेटलैंड है आप देखिए कि प्राइवेट लैंड है, गवर्नमेंट का लैंड नहीं है, थ्री कंट्रीज के अंदर उसका एरिया है और वो प्राइवेट लैंड आपको देखने के लिए मिलेगा। तो रिवर्स के अंदर में जो वाटर वहाँ पे डिक्लाइन हुआ है, वाइल्ड फायर का जो सिचुएशन हुआ है ब्राज़ील के अंदर में, पेरू के अंदर में, बोलिविया के वहाँ पे, और आप देखिए कि जो वाटर लेवल डिक्लाइन हुआ पैराग्वे, ब्राज़ील एंड इक्वाडोर के वहाँ पे, उसको मेंशन किया गया था फोटोज़ के थ्रू में न्यूज़पेपर डिस्कशन के अंदर। तो student this is all about the today's newspaper discussion. आप इसको रीड कीजिए, रिवाइज कीजिए, जो भी इन्फॉर्मेशन आपको मिला हो उसको नोट डाउन कीजिए। Thank you students, thank you very much.